नमस्कार साथियों, मैं Dr Durgesh Singh स्वयं तथा संस्थान के सभी सहयोगी साथियों की तरफ से आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। हमने आपको ये बताया था कि ये हमारी पृथ्वी है, ये हमारी पृथ्वी है। इस पृथ्वी पर जो सबसे उत्तरतम बिंदु है इसे हम नॉर्थ पोल या उत्तरी ध्रुव कहते हैं तथा जो सबसे दक्षिण में स्थित बिंदु है इसको हम साउथ पोल या दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। इन दोनों को मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा जिसके सहारे पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है, ये हमारी अक्ष है तथा पृथ्वी के बीचों बीच विभाजित करने वाली जो अक्षांश रेखा है इसी को हम जीरो डिग्री भूमध्य रेखा या इक्वेटर कहते हैं। क्लियर है? इन चीजों से तो आप उस क्लास में परिचित हो गए थे, लेकिन उसके साथ ही साथ आपको कुछ और महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाओं से हम यहाँ पर परिचित कराना चाहेंगे, क्योंकि जैसे ही इस परिचय के बाद या इस इंट्रोडक्शन के बाद हम आगे की बात करेंगे, बार-बार इन अक्षांश रेखाओं का वहां जिक्र होगा। ठीक है, तो अगर भूमध्य रेखा से उत्तर में साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा जो है इसी को हम कर्क रेखा कहते हैं, और इसी तरीके से साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश रेखा को हम मकर रेखा कहते हैं। टीजीटी की परीक्षा में कभी-कभी तो सर जब प्रश्न पर प्रश्न सरल प्रकृति का होता है तो आपसे यही पूछ लिया जाता है कि साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा को किस क्या कहते हैं, ऑप्शन दे देता है कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा, और आपको उसमें से सही के चुनाव करना पड़ता है। इसको इंग्लिश में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहते हैं और मकर रेखा को हम ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन कहते हैं। ठीक है, इसके और उत्तर में जाइए तो यहाँ पर साढ़े छाछठ अंश उत्तरी अक्षांश रेखा को आर्कटिक सर्किल, आर्कटिक वृत्त कहते हैं, और साढ़े छाछठ अंश दक्षिणी अक्षांश रेखा को हम अंटार्कटिक वृत्त कहते हैं।
क्लियर है? तो ये पूरे पृथ्वी और पृथ्वी की जो महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएँ हैं उनकी, उनसे हमने आपको परिचित कराया है, क्योंकि हम आज आपको पृथ्वी की गतियों और उन गतियों से पृथ्वी पर किस तरह दिन रात का परिवर्तन हो रहा है, मौसम का परिवर्तन हो रहा है, उसकी चर्चा हम आप, आपसे आज करने वाले हैं। और उस चर्चा की पृष्ठभूमि तैयार करने के लिए, बैकग्राउंड तैयार करने के लिए, आपको कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर हो, उसको जानने के, के लिए ये जरूरी है कि आप इन रेखाओं से, इन अक्षांश वृत्तों से परिचित हों। देखिए, आपको हम यहाँ पे एक चीज साथ ही साथ और बता देना चाह रहे हैं। देखिए, जो साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा और साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश रेखा के बीच का ये जो क्षेत्र है, इस संपूर्ण क्षेत्र पर वर्ष में कम से कम एक बार ऐसी स्थिति जरूर आती है जहाँ पर सूर्य की किरणें एकदम लंबवत पड़ती हैं। तो इस, इस कारण यहाँ पर तापमान वर्ष भर बहुत अधिक रहता है। वर्ष भर तापमान बहुत अधिक रहने के कारण हम लोग इसे उष्ण कटिबंध कहते हैं। उष्ण कटिबंध कहते हैं। इंग्लिश में इसको हम ट्रॉपिकल जोन कहते हैं। वहीं साढ़े साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश से लेकर साढ़े छाछठ अंश उत्तरी अक्षांश हो, चाहे साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश से लेकर, या और सरल भाषा में कहा जाए तो कर्क रेखा से लेकर आर्कटिक वृत्त तक का जो क्षेत्र होता है, यहाँ पर सूर्य की किरणें लंबवत न पड़कर कुछ तिरछी पड़ती हैं, वो आगे के व्याख्यान में आपको समझ में आएगा। तो ये, ये जो क्षेत्र होता है इसी को हम शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। और उसके उत्तर का जो क्षेत्र है साढ़े छाछठ अंश उत्तरी अक्षांश के से लेकर ध्रुवों तक और साढ़े छाछठ अंश दक्षिणी अक्षांश से लेकर दक्षिणी ध्रुव का जो क्षेत्र होता है उसे हम शीत कटिबंध कहते हैं। शीतोष्ण कटिबंध के लिए इंग्लिश में टेम्परेट जोन की बात की जाती है। देखिए, पिछली बार जब हम आपसे भूगोल क्या है और भूगोल चीजों को कैसे सुनिश्चित करता है, वहाँ पर हमने ये बात बताई थी कि पूरे पृथ्वी का जो भी वितरण स्वरूप है, हर जगह पे अलग-अलग तरह का एक वितरण स्वरूप देखने को मिलता है। वो अलग होने के बावजूद भी स्वयं में अपनी एक यूनिक आइडेंटिटी लिए होते हैं। और हमने आपको ये भी समझाया था कि कहीं का भौतिक स्वरूप किस तरीके का है, यही ये सुनिश्चित करता है कि वहाँ के सांस्कृतिक भूदृश्य किस तरह के होंगे। तो उसी भौतिक स्वरूप में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, ठीक है, वहाँ के पर्वत पठार मैदानों की स्थिति के साथ-साथ जो दूसरी सबसे महत्वपूर्ण पहलू है वो ये है कि वहाँ की जलवायु दशाएँ कैसी होंगी, वहाँ तापमान का स्तर कैसा होगा, वहाँ बारिश की प्रकृति कैसी होगी। और इन सारी चीजों के निर्धारण में हमारी पृथ्वी का जो भी स्वरूप है वो बहुत निर्धारण निर्णायक भूमिका अदा करता है। आइए आज हम आपको, उम्मीद है कि यहाँ पे आप ये लोग इन चीजों को बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे। हम बहुत जल्दी से इसको समराइज कर दे रहे हैं। ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है। पृथ्वी के एकदम बीचों बीच से जो अक्षांश वृत्त काटता है उसको हम ज़ीरो डिग्री अक्षांश रेखा या भूमध्य रेखा कहते हैं। साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा को हम कर्क रेखा कहते हैं एवं साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश रेखा को हम मकर रेखा कहते हैं। कर्क और मकर रेखा के बीच का क्षेत्र हमारा उष्ण कटिबंध कहा जाता है। इसको उष्ण कटिबंध इसलिए कहा जाता है क्योंकि वर्ष में कम से कम एक बार ऐसी स्थिति ज़रूर आती है कि उस स्थान पर सूर्य की किरणें लंबवत रहती हैं। वहीं साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश से अगर आप साढ़े छाछठ अंश उत्तरी अक्षांश की ओर जाइए तो वो क्षेत्र आपका शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र कहा जाता है। दक्षिण में भी इस, इसको हम शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। और उसके उत्तर का जो क्षेत्र है वो शीत कटिबंध है और अंटार्कटिक वृत्त के दक्षिण का भी जो क्षेत्र है वो हमारा शीत कटिबंध है। आइए आगे आपसे बात कर लेते हैं। देखिए, कुछ आज की बातचीत शुरू करने से पहले या हम कहें कि हमारी जो पृथ्वी है, अगर हम उसकी गतियों की बात करें, अगर हम पृथ्वी की गतियों की बात करें तो पृथ्वी की एक दैनिक गति है और एक उसकी वार्षिक गति है। दैनिक गति का सिंपल मतलब ये है कि जैसे हमारी जो पृथ्वी, ये हमारी अगर पृथ्वी है, ये अपने अक्ष पर, अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व दिशा में एक चक्कर पूरा कर लेती है और इसे एक चक्कर पूरा करने में 24 घंटे का समय लगता है। तो इस दैनिक गति के कारण ही हमें दिन और रात की अनुभूति होती है। आगे हम एक उदाहरण से भी समझाएँगे। दिन और रात की अनुभूति हमें इन्हीं दैनिक गति के कारण होता है और दैनिक गति के लिए एक घूर्णन गति शब्द यूज़ किया जाता है। अपने अक्ष पर पृथ्वी जो पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर घूम रही है वो 24 घंटे में एक चक्कर पूरा कर ले रही है, यही उसकी दैनिक गति है। अगर वार्षिक गति की बात की जाए, जिसको हम परिक्रमण कहते हैं या रिवोल्यूशन कहते हैं, परिक्रमण जैसा कि हम जानते हैं कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ़ अपनी कक्षा में एक चक्कर लगा रही है और इसे एक चक्कर पूरा करने में, सूर्य के चारों तरफ़ एक परिक्रमा पूरी करने में इसे तीन सौ पैंसठ सही एक बटे चार दिन, या ये कह लीजिए कि तीन सौ पैंसठ दिन और छह घंटे लगते हैं। तो हम अपनी सुविधा के लिए इन छह घंटों को छोड़ देते हैं और चार वर्ष की अवधि में ये छह घंटे बढ़कर लगभग, क्योंकि छह घंटे, छह घंटे, फिर छह घंटे, फिर छह घंटे, तो चार साल में ये बढ़कर 24 घंटे हो जाते हैं और 24 घंटे मतलब हमारा एक दिन का समय बढ़ जाता है। तो हर चौथे साल में हम ये जो एक एक्स्ट्रा दिन हो रहा है इसे जोड़ देते हैं और वही हमारा अधिवर्ष या लीप ईयर होता है। और लीप ईयर में हमारा जो ये तीन सौ पैंसठ की बजाय तीन सौ छाछठ दिन हो जाते हैं।
बात क्लियर है? तो ये जो हमारी पृथ्वी के चारों तरफ, पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा कर रही है, इसी परिक्रमा के कारण जो है हमारे यहाँ मौसम परिवर्तन होता है। पृथ्वी पर मौसम संबंधित जितने भी परिवर्तन आप देखते हैं, उसका जो सबसे महत्वपूर्ण कार, कारण है वो पृथ्वी का सूर्य के चारों तरफ अपनी कक्षा में चक्कर लगाना है। आगे के व्याख्यान में हम आपको समझाएँगे कि ये कब की परिस्थितियों में कब क्या परिवर्तन आ रहा है, किस समय जून में स्थिति क्या हो जाती है, दिसंबर में स्थिति क्या हो जा रही है, सितंबर में हमारी स्थिति क्या है और आ, मार्च में हमारी स्थिति क्या है, इस पर हम सिलसिलेवार ढंग से बातचीत करेंगे। यहाँ पे किसी भी तरह की बातचीत शुरू करने से पहले हम आपको कुछ चीजें समझा देना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी है, बात ठीक है। अब या ये कोई भी गोला है और ये उसका एक कक्षा तल है, ठीक है, ये उसका कक्षा तल है। तो अपने कक्षा तल पर ही मान लीजिए कि ये घूमेगा, घूर्णन गति करेगा और और सरलता से जो ये लंब है, अगर मान लीजिए कि इसमें किसी भी तरह का, इस गोले में कोई किसी भी तरह का कोई झुकाव नहीं है, तो कक्षा तल से जो लंबवत रेखा है यही इसकी एक्सिस हो जाएगी। बात क्लियर है? तो मान लीजिए कि यहाँ पर हमारा एक सन है, ये हमारी पृथ्वी है और ये सूर्य है, इधर से सूर्य का प्रकाश आ रहा है, बात ठीक है। तो ये जो सूर्य के आगे वाला हिस्सा होगा, जैसे एक उदाहरण समझिए कि मेरे बाएँ हाथ की तरफ इधर सूर्य है और मेरा जो ये हिस्सा है ये सूर्य के सामने पड़ रहा है और ये हिस्सा सूर्य के विपरीत पड़ रहा है, तो आधे हिस्से में लगभग सूर्य की किरणें पड़ेंगी और इधर आधे हिस्से में हमारा ये अंधेरा होगा। तो अब अगर आप यहाँ देखिए तो ये जो आधा हिस्सा है यहाँ पर हमें उजाला देखने को मिल रहा है, यहाँ पर उजाला है और ये जो सफेद सा हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, जो आधा हिस्सा इधर दिखाई दे रहा है, वो आपका क्या है, यहाँ पर अंधेरा अंधेरा है। तो जो हिस्सा सामने पड़ रहा है वहां पर दिन होगा और जो हिस्सा पीछे की ओर पड़ रहा है वहां पर रात होगी। अगर मान लीजिए कि पृथ्वी इस तरह का होता कि उसका अपने कक्षा तल पे जो लंब रेखा है उससे कोई झुकाव नहीं होता, तो सिंपल सूर्य के सामने जो स्थिति पड़ती, जो हिस्सा आगे पड़ता वहां पर दिन की स्थिति होती और जो हिस्सा पीछे की ओर होता वहां पर हमारी रात की स्थिति होती। यहाँ पर एक शब्द यूज किया जाता है सर्किल ऑफ एलिमिनेशन, प्रकाश वृत्त उसके लिए हिंदी में शब्द आता है। तो जो हमारा प्रकाश, जो इन दोनों को अलग करने वाली रेखा है, जो अलग करने वाला सर्किल है, जैसे मान लीजिए कि ये हमारा गोला है और इस वाले हिस्से पे यहाँ से यहाँ तक सूर्य की किरणें प्रकाश डाल रही हैं, तो ये हमारा दिन का हिस्सा हो गया, ये रात का हिस्सा हो गया, या ये कह लीजिए कि यहाँ पर उजाला है और यहाँ पर अंधेरा हो गया। तो बीच का ये जो सर्किल होगा, ये इसे ही हम सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन या प्रकाश वृत्त कहते हैं। तो अगर ये स्थिति होती तब तो ऐसा होता, लेकिन हमारे पृथ्वी की स्थिति अलग है। हमारी पृथ्वी का अपने जो भी कक्षा तल पे लंबवत रेखा है, असल में ये साढ़े तेईस अंश उससे झुकी हुई है। तो ये कोण जो है लगभग साढ़े तेईस अंश का बनता है और अपने कक्षा तल से ये लगभग साढ़े छाछठ अंश का कोण बनाती है। यहाँ अगर आप ये पृथ्वी अपने एक्सिस पर कितना झुकी हुई है, अगर आप इसको समझ ले रहे हैं, तो आगे पृथ्वी की जो दैनिक और वार्षिक गतियाँ हैं उनसे पड़ने, उनसे जो भी पर, परिवर्तन आ रहे हैं या उनका जो भी परिणाम परिलक्षित हो रहा है, वो आप बहुत स्पष्ट तौर पर समझ पाएँगे। एक स्थिति ये है, एक स्थिति ये है। अब मान लीजिए ये आपका आर्कटिक वृत्त था, ये आपका भूमध्य रेखा थी, ये साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा थी, ये साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश रेखा थी, ये आपका अंटार्कटिक वृत्त और ये वाला हिस्सा ये है। तो अगर इस मान लीजिए पृथ्वी नहीं झुकी हुई होती तो ये जो रेखा या ये जो वृत्त आप देख रहे हैं ये आपका सर्किल ऑफ एलिमिनेशन होता। मतलब आप ये देखिए कि यहाँ अगर सूर्य की स्थिति इधर थी तो हमारा ये आधा हिस्सा उजाले में रहता, आधे हिस्से में ये जो आर्कटिक सर्किल के उत्तर वाला हिस्सा है उसके आधे में उजाला होता और आधे में अंधेरा होता। सेम यही स्थिति दक्षिण में अगर आप देखिए तो अंटार्कटिक वृत्त के आधे हिस्से में उजाला होता और आधे हिस्से में अंधेरा होता। लेकिन हमारी स्थिति इस तरीके से ना होके इस तरह की है कि हमारी जो पृथ्वी है वो अपने कक्षा तल से साढ़े छाछठ अंश का कोण बना रही है या साढ़े तेईस अंश झुकी हुई है। तो उसकी वजह से अगर आप इधर सन की स्थिति देखिए, यहाँ हमारा सन है और इस पे अगर रोशनी पड़ रही है तो सर्किल ऑफ एलिमिनेशन तो वही रहेगा, और इस वाले हिस्से में, इस पूरे हिस्से में उजाला और इस पूरे हिस्से में अंधेरा रहेगा। तो यहाँ पर देखिए कि क्या परिवर्तन आ रहा है, क्योंकि अब ये आपका नॉर्थ पोल यहाँ पर है तो जो आर्कटिक सर्किल था वो यहाँ चला गया, साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा ये हो गई, आपकी भूमध्य रेखा ये हो गई, साढ़े तेईस अंश जो है दक्षिणी अक्षांश रेखा ये हो गई, और आपका आर्कटिक सर्किल ये हो गया, अंटार्कटिक सर्किल सॉरी। तो आप ये देख रहे होंगे कि पृथ्वी, अभी हम आपको एक बहुत सुंदर सा फिगर दिखाएँगे, उस फिगर में ये स्थिति आपको बहुत बेहतरीन ढंग से आप इस चीज, इस चीज को डिमार्केट कर पाएँगे कि जो सर्किल ऑफ एलिमिनेशन हम आपको समझा रहे हैं जो हम पृथ्वी का झुकाव आपको समझा रहे हैं, वो बहुत स्पष्ट तरीके से परिलक्षित होगा। तो अगर इस तरह की स्थितियाँ बन रही हैं तो जो देखिए यहाँ ये जो पोर्शन था, अब चूँकि पृथ्वी ऐसे झुक गई, जो हिस्सा इस सर्किल ऑफ़ इल्यूमिनेशन के बाईं बाईं तरफ़ था, हम आपको समझाने के लिए इसको यहाँ पे लेफ़्ट लिख दे रहे हैं और इस इस पोर्शन को हम राइट लिख दे रहे हैं। तो ये देखिए लेफ़्ट वाला जो ये पोर्शन था जहाँ पर अंधेरा था, पृथ्वी के झुके होने के कारण अब वो प्रकाश वाली स्थिति में आ गया। और अगर साउथ पोल की तरफ़ देखिए तो जो उजाले में स्थिति थी, जब ये पृथ्वी ऐसे झुक गई तो ये अंधेरे की तरफ़ आ गया। तो अपने अक्ष पर झुकाव से भी किस तरह के परिवर्तन हो रहे हैं, कब कैसी स्थितियाँ बनती हैं, इन झुकाव का क्या प्रभाव पड़ता है, उस स्थिति को हम क्या कहते हैं, वो हम आगे आप यहाँ पर आपको समझाएँगे। देखिए, ये हमारा सूर्य है, ये आपका सूर्य है और ये आपकी पृथ्वी है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, हमने अपनी शुरुआती किताबों में ये बात पढ़ रखी है कि सूर्य के चारों तरफ़ पृथ्वी एक दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रही है। वृत्ताकार, अगर ये मान लीजिए दीर्घ वृत्ताकार नहीं होता, ठीक है, वृत्ताकार होता तो चारों तरफ़ का ये जो रेडियस है ये बराबर होता, ठीक है। लेकिन दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाने के कारण दो ऐसी स्थितियाँ बनती हैं। एक समय ऐसा आता है जब पृथ्वी सूर्य के एकदम निकट होती है और एक समय ऐसा आता है जब पृथ्वी सूर्य के से अधिकतम दूरी पर होती है। तो जब ये निकटतम स्थिति पर होती है तो उसे हम उपसौर कहते हैं और जब ये सबसे दूर होती है तो उस स्थिति को हम अपसौर कहते हैं। देखिए, ये इस टॉपिक को बहुत ध्यान से समझ लीजिए, है तो तथ्यात्मक, लेकिन कोई भी ऐसा वर्ष टीजीटी सोशल साइंस का पेपर अगर आप उठा के देखिए तो कोई भी ऐसा वर्ष शायद ही बीता हो जिस पर इस विषय से प्रश्न ना पूछे गए हों या आपसे उपसौर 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 और अपसौर की स्थितियाँ कब बनती हैं। कभी-कभी तो इनके बीच की दूरियाँ भी पूछ ली गई हैं और या आपको दे दिया गया कि निकटतम स्थिति तारीख बताइए या आपको स्थिति दे दी गई कि इस स्थिति को क्या कहते हैं। तो यहाँ पर हम ये समझ लेंगे कि जो हमारी उपसौर की स्थिति बनती है ये तीन जनवरी को बनती है और तीन जनवरी को जो है क्या कहते हैं सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी निम्नतम होती है और जो अपसौर की स्थिति बनती है वो हमारी चार जुलाई को बनती है और चार जुलाई को पृथ्वी हमारी जो है क्या कहते हैं सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है। अब इसको याद करने का एक सिंपल सा तरीका है, हालाँकि आप दो तीन बार अगर इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा, फिर भी हम आपको याद करा दे रहे हैं। देखिए, जनवरी पहले आती है और जुलाई बाद में।
ठीक है? तीन तारीख पहले आती है और चार तारीख बाद में। कई बार कंफ्यूजन होने लगता है कि हम वहाँ कब कब उपसौर होगा, कब अपसौर होगा, उसको इंग्लिश में, कई बार इंग्लिश में आपसे पूछ लिया जाता है कि एपीहिलियन की स्थिति कब बनती है, पेरीहिलियन की स्थिति कब बनती है। तो तीन जनवरी जनवरी का महीना पहले आया, तीसरी तारीख पहले आई, चार जुलाई मतलब चार, चार जुलाई का महीना बाद में आता है, तारीख चार बाद में आती है। तो तीन जनवरी की स्थिति पर जो है हमारा सूर्य क्या होता है, सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी सबसे कम होती है, तो उपसौर मतलब उपसौर की स्थिति बनेगी। इस स्थिति को हम क्या कहते हैं, उपसौर। और चार जुलाई की जो स्थिति होती है वहाँ पर हम अपसौर कहेंगे। ठीक है, कई बार प्रश्न में सीधे इंग्लिश में दे देते हैं कि एपीहिलियन की स्थिति कब बनती है, अब बताइए। तो आपको इसका इंग्लिश भी याद रखना है। अब अल्फाबेटिकल अगर देखिए तो दो शब्द हैं यहाँ पे, एपीहिलियन और पेरीहिलियन। तो अल्फाबेटिकली ए पहले आता है और पी बाद में आता है। तो जब इंग्लिश की बात होगी तो स्थिति यहाँ पर पलट जाएगी। तो उपसौर की स्थिति को हम क्या कहते हैं याद करने के लिए, पेरीहिलियन, और अपसौर जो हमारा होता है इसको हम एपीहिलियन कहते हैं। ठीक है, तो आपको सिर्फ यहाँ पे ये देखिए, अब ये आपका सूर्य है, ये सूर्य है और पृथ्वी इसके चारों तरफ इस दिशा में चक्कर लगा रही है। ये अब इसका जो है क्या कहते हैं परि, परिक्रमण पथ है, ये अपने ऑर्बिट में चक्कर लगा रही है। और यहाँ की जो देखिए सूर्य से तीन जनवरी की स्थिति में दिसंबर सॉलिस्टिस, अभी इस, इस शब्द से भी आप परिचित हो जाएँगे कि ये क्या चीज है, आगे के स्लाइड जैसे ही आप लोगों के सामने आएगी। तो तीन जनवरी की जो स्थिति बन रही है, इस, इस, इस तीन जनवरी के को हम, हमारी स्थिति क्या है कि हम सबसे निकटतम है, पृथ्वी से हमारी दूरी निकटतम है, ठीक है। और चार जुलाई की स्थिति में हम पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर हैं, पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी अधिकतम है, तो उसे हम अपसौर और तीन जनवरी की स्थिति को हम उपसौर कहते हैं। अभी हम प्रश्न श्रृंखला जब आपसे सॉल्व कराएँगे तो वहाँ पर ये सारे व्याख्यान आपको देखने को मिलेंगे। आइए अब आपके सामने दो चित्र हैं। एक चित्र है जिसमें पृथ्वी अपने अक्ष पर झुका हुआ नहीं है और एक ऐसी स्थिति है जिसमें पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है। अगर आप देखिए तो सूर्य की किरणें इधर बाएँ से बाएँ की ओर, बाईं तरफ से आ रही हैं। अब देखिए अगर ये पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई नहीं होती तो ये नॉर्थ पोल है और ये आर्कटिक सर्किल है। यहाँ आपको आर्कटिक सर्किल दिखाई दे रहा होगा। ये जो रेड लाइन हमने खींची है ये आर्कटिक सर्किल है और यहाँ पर आपका ये आर्कटिक सर्किल है। तो अगर देखिए, अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी नहीं होती तो यह आपको यहाँ पे सर्किल ऑफ़ एलिमिनेशन बहुत स्पष्ट तौर पे दिखाई दे रहा है। इसके आधे हिस्से में उजाला है और सूर्य की किरणों के विपरीत वाला जो हिस्सा है, उस उस तरफ़ यहाँ पर अंधेरा है। तो आप ये देखिए कि जो आर्कटिक सर्किल से नॉर्थ पोल की है, उसमें भी आधे में उजाला है, यहाँ पर आधे में उजाला है और आधे में ये अंधेरा है। तो यहाँ पर इसी तरीके से साउथ पोल में भी यहाँ आधे में उजाला है या दिन की स्थिति है, डे है, और इधर अगर आप देखिए तो यहाँ पर नाइट की स्थिति है। अभी हमने आपको पीछे जो फिगर में समझाई थी ये बात कि अगर पृथ्वी में किसी पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई नहीं होती या कक्षा तल पे झुकाव नहीं होता तो ये स्थितियाँ होती, लेकिन हमारी स्थितियाँ कुछ इस तरीके से हैं। ये स्थिति जब ट्रॉपिक ऑफ़ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ़ कैप्रिकॉर्न, यहाँ पे आप देखिए कि ये स्थिति है जून की, आगे हम आपको बताएँगे कि जून, यहाँ आप ये देखिए कि जो है उत्तरी गोलार्ध में सूर्य की किरणें लगभग सीधी पड़ रही हैं। ट्रॉपिक ऑफ़ कैंसर पे साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा पे, साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा पे आपकी सूर्य की किरणें लंबवत हैं, जिसकी वजह से इस झुकाव की वजह से देखिए कि जो आपका सर्किल ऑफ़ एलिमिनेशन है या प्रकाश वृत्त है, अब जो उत्तरी आर्कटिक सर्किल था वो आर्कटिक सर्किल से लेके पूरा पूरा आर्कटिक सर्किल से लेके ध्रुव तक का जो क्षेत्र है वो अब प्रकाश में है। वहीं पर जो दक्षिणी ध्रुव का अंटार्कटिक वृत्त था और ये वाला एरिया था, यहाँ पर आपको अंधेरा देखने को मिल रहा है। अब इस स्थिति में देखिए, आर्कटिक सर्किल के इधर वाला, जैसे जैसे मान लीजिए कि हम इक्वेटर से, जैसे ये आपका इक्वेटर है, इक्वेटर से आप जैसे जैसे नॉर्थ की ओर जा रहे हैं तो आपकी दिन की अवधि बढ़ती जा रही है। ये ये यहाँ से अगर आप देखिए तो यहाँ दिन की अवधि अधिक है, चालीस अंश अक्षांश के आसपास पंद्रह घंटे का दिन और नौ घंटे की रात हो जाती है। और जब हम ध्रुवों पर देखते हैं तो यहाँ पे चौबीस घंटे का आपको दिन हो जाता है। और इसी तरीके से दक्षिणी ध्रुव पर एक ऐसी स्थिति बन जाती है, यहाँ पर हमारी चौबीस घंटे की रात हो जा रही है। तो आपको स्पष्ट तौर पर यह समझना है कि जो दिन रात की स्थिति है, उस दिन रात की स्थितियों के निर्धारण में जो पृथ्वी की दैनिक गति है, यही सबसे महत्वपूर्ण गति है, जिसकी वजह से हमें पृथ्वी पर दिन और रात स्पष्ट तौर पर परिलक्षित होते हैं। कई बार आप लोगों से ये प्रश्न पूछ लिया जाता है, मान लीजिए पृथ्वी अपनी घूर्णन गति नहीं करती तो क्या होता। अब आप सोचिए कि मान लीजिए ये पृथ्वी की स्थिति होती और पृथ्वी अपनी घूर्णन गति नहीं करती, तो जो हिस्सा प्रकाश किरणों के सामने है उस हिस्से में तो अत्यधिक गर्मी होती, तापमान बहुत अधिक होता, लेकिन जो भी हिस्सा इसके पीछे है उस हिस्से में हमारी हमेशा अंधेरा रहने के कारण तापमान ज़ीरो डिग्री के नीचे चला जाता। तो कुल मिला के earth as a living planet या जीव जीवन जो इस पे संभव हो पाया है वो शायद ही संभव होता। आइए, यहाँ तक आपको ये बात समझ में आ गई होगी। या उसी फिगर को हमने यहाँ पे एक साथ दोनों स्थिति दिखा दी गई है। देखिए यहाँ पर सूर्य की किरणें ट्रॉपिक ऑफ़ कैप्रिकॉन पे मकर रेखा पे लंबवत हैं और यहाँ पर सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर लंबवत हैं। तो जब सिंपली इसको सरल भाषा में ऐसे समझिए कि जब कर्क रेखा आपकी सूर्य की किरणों के लंबवत होगी या उत्तरी गोलार्ध वाला हिस्सा सूर्य की तरफ़ झुका हुआ रहता है, चूँकि ये साढ़े तेईस अंश अपने अक्ष पर झुकी हुई है तो एक बार वर्ष में ऐसी स्थिति आती है कि जो उत्तरी गोलार्ध वाला हिस्सा है ये सूर्य की तरफ़ झुका होने की वजह से जो कर्क रेखा है उस पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं। तो नॉर्थ पोल, पूरा नॉर्थ पोल, आप ये जो आर्कटिक वृत्त आर्कटिक सर्किल था, इस आर्कटिक सर्किल का पूरा हिस्सा देखिए यहाँ उजाले में है और अंटार्कटिक सर्किल का पूरा हिस्सा वहाँ अंधेरे में है। तो इस स्थिति पर आपका यहाँ पे 24 घंटे का दिन है और यहाँ पे 24 घंटे की रात है। जैसे जैसे आप यहाँ पे इक्वेटर पे देखेंगे तो आप दिन दिन और रात की लंबाई बराबर है, लेकिन जैसे जैसे आप इक्वेटर से नॉर्थ में जा रहे हैं, इक्वेटर से उत्तर में जा रहे हैं, दिन बड़ा और रातें छोटी होती जा रही हैं और इस स्थिति में आपके उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्मकाल होगा। वही अगर आप इस तरह की स्थिति बन रही है कि आपका जो ट्रॉपिक ऑफ़ कैप्रिकॉन है, इस पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ रही हैं, तो अब आप देखिए कि जो अंटार्कटिक सर्किल था, ये पूरा अंटार्कटिक सर्किल हमारा वो यहाँ पर सूर्य की किरणें पहुँच रही हैं, जबकि आर्कटिक वृत्त हमारा क्या है, अंधेरे में है। तो इस तरह की स्थिति आपकी बनती है 21 जून को और ऐसी स्थिति हम देखते हैं 22 दिसंबर को। अगले फिगर में और स्पष्ट तौर पे आपको ये बात समझ में आ जाएगी। तो अगर ट्रॉपिक ऑफ़ कैप्रिकॉन पे सूर्य की किरणें लंबवत पड़ रही हैं तो दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्मकाल होगा और सी उत्तरी गोलार्ध में शीतकाल का सामना करना पड़ेगा। और अगर ट्रॉपिक ऑफ़ कैंसर पे सूर्य की किरणें सीधी पड़ रही हैं तो वहाँ पर जो सीज़न होगा वो ग्रीष्मकाल होगा और दक्षिणी गोलार्ध में उसे हम वहाँ पर हमें सॉरी उत्तरी गोलार्ध में आपको यहाँ पर ग्रीष्मकाल का सामना करना पड़ेगा और दक्षिणी गोलार्ध में शीतकाल की स्थितियाँ होंगी और स्थितियाँ बदल जाने पर इसके ठीक विपरीत स्थिति हो जाएगी। अब आप देखिए ये पूरा पृथ्वी की जो वार्षिक गति है, जो भी परिक्रमा है सूर्य के चारों तरफ़, वहाँ कब क्या किस तरह की स्थितियाँ बन रही हैं। हमने आपको वहाँ पर पिछले स्लाइड में आपको ये बात समझाई थी कि देखिए दो स्थितियाँ हैं। एक स्थिति ऐसी है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर बिल्कुल भी उसमें कोई भी झुकाव नहीं है। अगर सीधी सीधी मान लीजिए अपने कक्षा तल पे वो परिक्रमा कर रही होती तो जो सर्किल ऑफ़ इल्यूमिनेशन है उसे एकदम पोल टू पोल डिवाइड करता। मतलब उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव को जो मिलाने वाली रेखा होती उसके जिस हिस्से पर सूर्य का किरणें सीधी पड़ रही होती वो आपका दिन का वहाँ पे दिन होता और जो आपके इधर का हिस्सा था जिधर सूर्य की किरणें नहीं थी उधर रात होती और पृथ्वी जैसे जैसे घूमती जाती, इसमें जो हिस्सा सामने आता जाता वहाँ पे दिन होता और बाकी हिस्सों में रात होती। लेकिन यहाँ की क्या स्थिति है कि चूँकि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है तो यहाँ देखिए ये 22 दिसंबर की स्थिति है। हम 22 दिसंबर से अपनी बातचीत शुरू करते हैं। 22 दिसंबर को एक ऐसी स्थिति आती है कि देखिए ये इक्वेटर है और ये साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश रेखा है। तो साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश रेखा पर जब सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, ये देखिए पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, तो यहाँ पर जो दक्षिणी गोलार्ध वाला हिस्सा है वो सूर्य की तरफ़ है और उत्तरी गोलार्ध वाला हिस्सा जो है सूर्य से दूरी पर है। तो यहाँ पर क्या होगा कि सूर्य की किरणें सीधी पड़ेंगी, तो इस स्थिति को इस इस यहाँ पे इस समय तो यहाँ पे गर्मी पड़ेगी, लेकिन उत्तरी गोलार्ध में जो है क्या कहते हैं सर्दी का मौसम होगा, तो इसको हम विंटर सॉलिस्टिस कहते हैं, शीत अयनांत। इसके लिए हम क्या शब्द यूज़ करते हैं? शीत अयनांत। बात समझ में आ रही है? वहीं पर अगर दिसंबर के बाद जनवरी, फरवरी, मार्च में आप आ गए तो देखिए हमने आपको ये बताया था कि पृथ्वी का झुकाव जैसे इधर की ओर है, तो अगर अब सूर्य की किरणें इधर से आ रही हैं, या मान लीजिए सूर्य थोड़ी देर के लिए एज्यूम करिए कि मेरा चेहरा सूर्य है, अब ये झुकाव लिए हुए पृथ्वी है, तो देखिए दक्षिणी गोलार्ध वाला जो भी हिस्सा है, दक्षिण वाला जो भी हिस्सा है वो हमारे नज़दीक है और उत्तर वाला दूर है। वही मान लीजिए घूमते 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 ये ऐसे आ गई, तो अब ये जो हमारा सर्किल ऑफ़ एलिमिनेशन है, मतलब जो हमारे सामने वाला पोर्शन है, उस पर इस झुकाव का बहुत असर नहीं पड़ेगा और आधे आधे पर लगभग आधी जितना भी प्रकाशमान एरिया उस पर उजाला रहेगा और इसके पीछे अंधेरा रहेगा। फिर अगर हम घूम के इस तरफ़ आ गए तो हमारा उत्तर वाला जो हिस्सा था, उत्तरी उत्तरी गोलार्ध वाला हिस्सा हमारे सामने आ जाएगा। तो यहाँ क्या स्थिति बन रही है कि देखिए दिसंबर में मकर रेखा पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ रही थी और इस स्थिति को हम क्या कहते हैं, ग्रीष्म अयनांत कहते हैं। पृथ्वी घूमते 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 अगर यहाँ मार्च में देखिए तो मार्च में जो सूर्य की किरणें हैं वो कर्क रेखा पर, सॉरी विषुवत रेखा पर, ये आपकी विषुवत रेखा है, इस पर सीधी पड़ रही हैं और विषुवत रेखा पर सीधी पड़ने के कारण यहाँ पर दिन और रात की स्थिति क्या है, बराबर है। बारह घंटे का दिन होगा और बारह घंटे की रात होगी। फिर और नदर्न हेमिस्फीयर में स्प्रिंग का मौसम होगा, मतलब यहाँ पे बसंत ऋतु होगी और सदर्न हेमिस्फीयर में आपका ऑटम या पतझड़ का मौसम होगा। इसी तरीके से अगर आप 21 जून की स्थिति को देखिए तो 21 जून में आप देखिए ये आपका इक्वेटर है, साढ़े तेईस अंश ये उत्तरी अक्षांश रेखा है जो सूर्य के सामने पड़ रही है। तो पूरी जो सर्किल ऑफ़ इल्यूमिनेशन है वो देखिए ऐसे है, यहाँ पर सर्किल ऑफ़ इल्यूमिनेशन ऐसे था, मतलब इस हिस्से में उजाला पड़ रहा था। अब आप देखिए कि जो आर्कटिक वृत्त है, आर्कटिक सर्किल है, वो प्रकाश वाले हिस्से में है और बल्कि जो हमारा अंटार्कटिक सर्किल है वो अंधेरे वाले हिस्से में है। तो इस स्थिति को हम ग्रीष्म अयनांत कहते हैं या समर सॉलिस्टिस कहते हैं।
ठीक है? और उस इस इस स्थिति में जब आप देखेंगे तो नदर्न हेमिस्फीयर में आपका ग्रीष्म काल होगा और सदर्न हेमिस्फीयर में यहाँ पर आपकी शीत ऋतु होगी। तो हमने आपको क्या समझाया कि 22 दिसंबर की स्थिति पे सूर्य कहाँ पर लंबवत चमक रहा है? साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश पे, या ये कह लीजिए कि मकर रेखा पे, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि साढ़े इस पे ये वाला जो पोर्शन है ये उजाले में है और जो आर्कटिक सर्किल है वो हमारा अंधेरे में है। इसके बाद अगर 21 मार्च की स्थिति देखें, 21 मार्च में अगर आप देखिए तो इसमें सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर एकदम लंबवत चमक रही हैं। वर्ष में दो बार ऐसी स्थितियाँ बनती हैं, एक 21 मार्च को और एक 23 सितंबर को, जब हमारी सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर लंबवत चमकती हैं और इस स्थिति को हम कहते हैं इक्विनॉक्स। ठीक है, तो 21 मार्च को 21 मार्च को भी इक्विनॉक्स कंडीशन होती है, इक्विनॉक्स, और 23 सितंबर को भी इक्विनॉक्स। हिंदी में इसके लिए शब्द यूज, यूज किया जाता है विषु। तो अगर अभी हम आपसे कुछ प्रश्न हल कराएँगे, आप देखेंगे कि सिंपल तारीख पे सरल से प्रश्न पूछे गए हैं कि सूर्य की किरणें उत्तरी गोलार्ध में, या ये कह लीजिए कि साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा पर या कर्क रेखा पर किस तिथि को लंबवत चमक रही हैं, विषुव की स्थिति कितनी होती है, एक विषुव से दूसरे विषुव के बीच में कितने दिनों का अंतर होता है, इस तरह के प्रश्न आपका सामना करना पड़ेगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा गया है, मैंने कुछ पेपर में देखा था, मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ। देखिए, इसके लिए कोई हिंदी शब्द नहीं आता है जल्दी, तो ये बोरियल स्प्रिंग है। ये कभी-कभी सीधे आपसे पूछ लेगा, एक आध बार ये प्रश्न आया है कि बोरियल स्प्रिंग कब कहते हैं, तो 21 मार्च की स्थिति को हम बोरियल स्प्रिंग कहते हैं और 23 सितंबर की स्थिति को हम ऑस्ट्रल स्प्रिंग कहते हैं। तो ये आपकी पृथ्वी की दैनिक और वार्षिक गतियों से संबंधित कुछ प्रेजेंटेशन हमने आपको दिया था। आपको हम बहुत जल्दी से समराइज कर दे रहे हैं। हमने आपसे बातचीत शुरू की थी कि सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन क्या है। सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन सिंपल ये है कि वो एक ऐसा काल्पनिक वृत्त जिस जिसके आधे हिस्से में जो सूर्य की किरणें पड़ रही हैं वहां पर दिन की अवधि है और आधा हिस्सा जो अंधेरे में है वहां पर रात की अवधि है। तो इन्हीं दोनों को अलग करने वाला जो वृत्त है वो सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन कहा जाता है। पृथ्वी की दैनिक गति अपने अक्ष पर जो पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है, साथ ही पृथ्वी में जो झुकाव है उस झुकाव से किस तरह की दिन रात की अवस्थिति में क्या परिवर्तन आ रहा है, या अगर हम अलग-अलग स्थितियाँ देखें परिक्रमा के साथ तो कब कैसी स्थिति बनती है, उसको हमने यहाँ पे आपसे सिलसिलेवार ढंग से उसकी चर्चा की। उम्मीद है कि आपको ये सारी चीजें बहुत ही स्पष्ट तौर पर समझ में आएँगी, आई होंगी। अगर कहीं पर भी किसी तरह का कोई डाउट है, कोई बात नहीं समझ में आ रही है, तो आप संबंधित प्रश्न को आ, क्या कहते हैं कमेंट में आप डाल सकते हैं, आप वहां पे पूछ सकते हैं।
आइए, आप लोगों ने जैसे सुझाव दिए थे, उन सुझाव के आधार पर जो टॉपिक हमने पहली क्लास में पढ़ाया था, अक्षांश देशांतर रेखाएँ क्या होती हैं, मानक समय और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, तथा आज का जो पृथ्वी की दैनिक और वार्षिक गति या ये कह लीजिए घूर्णन गति या परिक्रमण गति से संबंधित किस तरह के प्रश्न पत्र टीजीटी सोशल साइंस में और पीजीटी Geography में पूछे जाते हैं, उनकी हम आपसे चर्चा कर लेते हैं। देखिए, अगर आपसे यहाँ हम ये पूछें, इस एक सवाल आया हुआ है कि पृथ्वी पर दिन रात बराबर नहीं होने का क्या कारण क्या है, तो हमने आपको ये बताया था कि मान लीजिए कि हमारी पृथ्वी इस तरह की होती, ठीक है, इसमें किसी भी तरह का कोई झुकाव नहीं होता, तो हमारा जिधर से सूर्य, इधर सूर्य की किरणें पड़ती तो यहाँ दिन होता और ये रात होता, और ये जो दिन और रात का अंतर है 12 घंटे का दिन और 12 घंटे की रात होती। तो पृथ्वी का धुरी पर घूमना, ठीक है, तो दिन अगर अपने धुरी पर घूम रही होती तो भी दिन रात बराबर ही होते। पृथ्वी का सूर्य की परिक्रमा करना, हमको अब हमने आपको बताया कि दिन रात का होना घूर्णन गति से संबंधित है, पृथ्वी की परिक्रमा से संबंधित नहीं है। भूकक्षा का अंडाकार होना, इसका भी कोई रोल नहीं है। लेकिन पृथ्वी का धुरी पर झुकाव, अब पृथ्वी चूँकि अब धुरी पर झुकाव झुकी हुई है, तो झुके होने के कारण क्या होगा कि जब सूर्य की स्थिति के अनुरूप अगर सूर्य जो है आपका उत्तरी गोलार्ध में चमक रहा है, उत्तरी गोलार्ध जो है सूर्य के नजदीक है, तो यहाँ पर दिन की अवधि लंबी होगी, रातें छोटी होंगी। वहीं पर दक्षिणी गोलार्ध में रातें लंबी और दिन छोटे हो जाएँगे। और जब ये दक्षिणी गोलार्ध की तरफ जाएगा, ये ये कह लीजिए कि 21 जून की स्थिति में उत्तरी गोलार्ध में आपकी जो दिन की अवधि लंबी होगी और दक्षिणी गोलार्ध में रातें लंबी होंगी, और 22 दिसंबर की स्थिति में इसकी विपरीत सिचुएशन होगी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, पृथ्वी का धुरी पर झुका होना। ठीक है, तो इस एक इस तरह का एक प्रश्न हो गया। अगर अगली श्रृंखला में हम जाएं, अगला प्रश्न अगर आप देखें, देखिए ये एक पृथ्वी की सतह पर मौसम परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कारकों की पहचान करिए। तो पृथ्वी का ही, अब यहाँ देखिए पृथ्वी का घूर्णन है, मौसम परिवर्तन की बात अगर कहीं भी की जाएगी, अगर आपसे कहा जा रहा है मौसम परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कारकों की, तो हमने आपको क्या बताया कि अब पृथ्वी जब अपने अक्ष पर घूम रही है तो घूमने की वजह से दिन और रात की स्थिति का निर्धारण हो रहा है। लेकिन मौसम परिवर्तन के लिए क्या उत्तरदायी है? पहली बात तो पृथ्वी का अपना परिक्रमण, सूर्य के चारों तरफ जो अपनी सूर्य के चारों तरफ जो घूम रही है उससे मौसम में परिवर्तन हो रहा है। और साथ ही साथ सिर्फ परिक्रमण नहीं, अगर उस पर वो अपने अक्ष पर झुकी नहीं होती तो एक इस तरह की गोलार्धों के आधार पर कैसे हमारा summer season, winter season, autumn और स्प्रिंग, या ये कह लीजिए शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, बसंत ऋतु, इस तरह की जो ऋतुओं में परिवर्तन हो रहा है उसका जो दूसरा सबसे महत्वपूर्ण कारण है पृथ्वी का अपने धुरी पर झुकाव। तो इस तरह के प्रश्न भी आते हैं। देखिए इसमें दूसरा और तीसरा विकल्प सही है, तो यहाँ हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
हमने आपको बिल्कुल पहले भी समझाया कि मौसम परिवर्तन की अगर कहीं भी बात आ रही है तो मौसम और उसकी बनावट में परिवर्तन वो आपकी पृथ्वी के परिक्रमण पर डिपेंड करता है कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ़ जो परिक्रमा लगा रही है, उसी परिक्रमा के स्वरूप अलग अलग महीनों में अलग अलग सूर्य की स्थितियों में परिवर्तन हो रहा है, पृथ्वी की स्थितियों में पर सूर्य अपनी जगह पर स्थिर है, पृथ्वी चूँकि परिक्रमा कर रही है और अपने अक्ष पर झुकी हुई है तो इस झुकाव और पृथ्वी की परिक्रमा के कारण अलग अलग गोलार्धों में अलग अलग स्थितियाँ बन रही हैं और उन्हीं उन्हीं स्थितियों के अनुरूप ये तय हो रहा है कि वहाँ ग्रीष्म काल होगा, शीतकाल होगा, ये क्या होगा। तो ये इस कहीं पर भी अगर मौसम परिवर्तन की बात आती है तो इसके लिए सबसे जो उत्तरदायी कारक है वो पृथ्वी का परिक्रमण है। इसके बाद चौथे प्रश्न पे हम लोग आ जाते हैं। देखिए यहाँ पे सीधे सीधे प्रश्न पूछा जा रहा है कि 21 मार्च और 23 सितंबर को 21 मार्च और 23 सितंबर को उच्चतम सूर्यताप की प्राप्ति कहाँ होगी? जहाँ पर सूर्य की किरणें एकदम लंबवत पड़ रही होंगी, वहीं पर जो है आपको उच्चतम सूर्यातप प्राप्त होगा। इंसोलेशन जब हम आपको पढ़ाएँगे, सूर्यातप पढ़ाएँगे तो वहाँ भी ये ज़िक्र आएगा। तो 21 मार्च और 23 सितंबर की स्थिति जो उच्चतम सूर्यातप की प्राप्ति कहाँ होगी, जहाँ पर ये सूर्य की किरणें एकदम लंबवत पड़ रही हैं। अभी हमने पिछली स्लाइड में आपको ये बात समझाई थी कि 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य की किरणें लंबवत कहाँ पड़ती हैं? हमारी विषुवत रेखा पर, विषुव की स्थिति में, इक्विनॉक्स की स्थिति में। तो इसका 21 मार्च और 23 सितंबर को मैक्सिमम सूर्यातप कहाँ प्राप्त होगा? भूमध्य रेखा पर। उसके बाद अभी आइए हम अगला प्रश्न देखते हैं। देख रहे हैं कि अगर आपका जो है कॉन्सेप्ट क्लियर है तो उस कॉन्सेप्ट क्लियर, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप बहुत अच्छे से ये चीज स्थिति समझ सकते हैं कि कहाँ पर किस तरह का कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। दो वसंत विषुव के बाद, दो वसंत विषुव वर्नल इक्विनॉक्स के बीच में कितने दिन का अंतर होता है? देखिए हमने आपको क्या समझाया है, 21 जून की स्थिति के आधार पर क्या होता है, 21 जून की स्थिति हमारी इसको ग्रीष्म अयनांत कहते हैं। उसके बाद जून के बाद अगर सितंबर में जाइए, अगर सितंबर की स्थिति में देखिए तो यहाँ पर विषुव की स्थिति बनती है। उसके बाद फिर दिसंबर में शीत अयनांत हो जाता है, फिर आपका जो है मार्च में 21 मार्च को विषुव की स्थिति बनती है। तो अगर एक ही विषुव पूछा जा रहा है, दो वसंत विषुव मतलब एक वसंत विषुव अगर आ गया तो अगला वसंत विषुव कब आएगा? ठीक उससे तीन सौ पैंसठ दिन बाद। मतलब अगर दोनों अलग-अलग पूछे जा रहे होते हैं कि हाँ ठीक है भाई, स्प्रिंग इक्विनॉक्स और ऑटम इक्विनॉक्स में क्या अंतर है, तो वहाँ पर लगभग छह महीने का अंतर होता, लेकिन मतलब सितंबर से मार्च के बीच में जितना अंतर है वो उतना अंतर होता। लेकिन अगर आपसे एक ही पूछा जा रहा है कि स्प्रिंग इक्विनॉक्स में दो स्प्रिंग इक्विनॉक्स के बीच में कितना डिफरेंस होगा, कितने दिनों का अंतर होगा, तो वो तीन सौ पैंसठ दिनों का अंतर होगा।
ठीक है, यहाँ पर आप इस प्रश्न, इस तरह के प्रश्नों को, दक्षिणी गोलार्ध का ग्रीष्म अयनांत कब होगा? देखिए, हमने आपको एक प्रश्न आपके सामने यहाँ पे है कि दक्षिणी गोलार्ध का ग्रीष्म अयनांत कब होगा। हमने अभी आपको क्या समझाया था कि जब सूर्य की किरणें उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश पर पड़ती हैं, ठीक है, इस स्थिति को हम ग्रीष्म अयनांत कहते हैं। और 22 दिसंबर को ठीक इसके अलग स्थिति हो जाती है, तो उस, उस स्थिति को हम शीत अयनांत कहते हैं। लेकिन यहाँ पे प्रश्न आपसे थोड़ा अलग ढंग का पूछा गया है। आपसे प्रश्न यहाँ पूछा ये जा रहा है कि दक्षिणी गोलार्ध का ग्रीष्म अयनांत कब होगा। तो भाई उत्तरी गोलार्ध के रेफरेंस में तो ठीक है कि भाई साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश की स्थिति इक्कीस जून को बन रही है, तो उत्तरी गोलार्ध के लिए तो ये ग्रीष्म अयनांत है, लेकिन इसी समय दक्षिणी गोलार्ध के लिए तो ये शीत अयनांत है ना। तो जब, जब दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ेंगी तो वो स्थिति हमारी ये कहलाएगी। तो ऐसी स्थिति हमारी कब बनती है? 22 दिसंबर को। तो दक्षिणी गोलार्ध का अगर ग्रीष्म अयनांत कब आपसे पूछा जाएगा तो वो उसका सही जवाब होगा 22 दिसंबर। उसी तरह का प्रश्न है कि 22 दिसंबर को सूर्य लंबवत चमकता है तो सीधे मकर रेखा पर। अब, अब इस तरह के प्रश्नों को देखकर आपको ये अंदाजा लग रहा होगा कि सिर्फ अगर आपको सूर्य के सापेक्ष पृथ्वी की स्थितियों में अलग-अलग महीनों में क्या परिवर्तन आ रहा है, अगर आप सिर्फ डेट याद रख रहे हैं तो उस डेट याद रखने के साथ भी आपके प्रश्न सही होने की प्रायिकता अधिकतम है। सीधे-सीधे प्रश्नों से तारीख दे दी गई है, सूर्य का लंबवत चमकता है मकर रेखा पर, तो सीधे-सीधे तारीख से प्रश्न है, कोई भी ट्रिक नहीं है अगर आपको पता है। ठीक, देखिए अब हमने जो यहाँ से जो प्रश्न है ये शुरू हो रहे हैं, जो हमने आपका पिछला पहला लेक्चर लिया था, जैसे इसी श्रृंखला का जो पहला व्याख्यान था, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपके दिया होगा, जिन लोगों ने भी नहीं देखा है उसको देख लेंगे। यहाँ पे अधिकांश देश अपना मानक समय सुनिश्चित करते हैं। हमने आपको ये बात समझाई थी कि पृथ्वी, पूरी पृथ्वी पर लगभग एक एक घंटे के आधार पर बहुत अधिक टाइम जोन, मतलब एक एक घंटे के अंदर आधार पर 24 टाइम जोन में बांटा गया है। कुछ ऐसे देश हैं जिनका देशांतरी विस्तार बहुत अधिक है, तो एक से ज्यादा टाइम जोन भी वहाँ से होकर गुजर रहे हैं। तो ऐसी स्थितियों में एक से अधिक टाइम जोन होने के कारण मैंने आपको क्या बात समझाई कि देखिए जिन देशों का देशांतरी विस्तार बहुत अधिक है, तो चूँकि अपने पूरे देश में एक समय सुनिश्चित करने के आधार पर चल सके तो एक मानक समय का निर्धारण किया जाता है। जैसे भारत के संदर्भ में भी हमने बताई थी कि भारत का जो देशांतरी विस्तार है, अगर उसमें पूर्वी और पश्चिमी, पूर्वी और पश्चिमी के बीच में आप अंतर देखिए तो लगभग 29 डिग्री 18 मिनट का अंतर है, मोटा मोटा अगर 30 डिग्री का अंतर मान लीजिए, और एक अंश पे चार मिनट का डिफरेंस आ रहा था 120 मिनट मतलब दो घंटे का अंतर आ जाता। तो एक ही देश में दो सम, दो अलग अलग स्थानों पर समय अलग अलग निश्चित होता। तो हमने क्या किया, इनके बीच से जो लगभग देश के मध्य भाग से गुजरने वाली देशांतर रेखा थी उसी को अपना मानक समय सुनिश्चित किया। तो इसी तरह का ये आपसे प्रश्न है कि अधिकांश देश अपना मानक समय सुनिश्चित करते हैं देश की देशांतर रेखा से, देश की अक्षांश रेखा से। अक्षांश रेखा का समय के निर्धारण में कोई योगदान ही नहीं है। तो देश की जो मध्यवर्ती देशांतर रेखा होती है इसी से हम, तो आपका यहाँ जो विकल्प सी है वो यहाँ पर सही हो जाएगा। इसके अगले क्रम में अगर आइए, अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा, इस पर तो हमने आपसे बहुत विस्तार से बात की थी। अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कौन सी मानी गई है, तो 180 180 डिग्री देशांतर रेखा जो है यही आपकी ईस्ट और वेस्ट दोनों ही देशांतर रेखाएँ यही हैं, पूर्वी और पश्चिमी देशांतर रेखाएँ। 180 डिग्री देशांतर रेखा को हमने क्या कहा था कि ये आपकी अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा है। तो अंतरराष्ट्रीय तिथि तिथि रेखा देख रहे हैं, जो भी प्रश्न, ये सारे प्रश्न टीजीटी परीक्षा में आए हुए प्रश्न हैं और पिछले पाँच सात सालों में आए हुए प्रश्न हैं। तो देखिए कितने सरल प्रश्न हैं कि अगर संकल्पनात्मक स्तर पर आपने चीजों को समझ लिया है, आपने संस्थान द्वारा जो भी चीजें बताई जा रही, पढ़ाई जा रही, उनको अगर सिलसिलेवार ढंग से आपने देखा है, समझा है, तो आपके लिए इन प्रश्नों को करने में किसी भी तरह की कोई कठिनता नहीं आएगी। देखिए यहाँ पर अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा से ही एक आपका अगला प्रश्न है कि अंतरराष्ट्रीय तिथि जो रेखा 180 डिग्री देशांतर से थोड़ा सा विचलित है, इसका कारण क्या बताइए। हमने आपको बताया था कि जो 180 अंश देशांतर रेखा है वो एकदम सीधी रेखा नहीं है, बल्कि उसमें कुछ विचलन है ऐसे ऐसे करके। तो ये क्यों विचलित किया गया है, तो हमने आपको वहां पे एक उदाहरण दिया था कि मान लीजिए कि अगर किसी भी स्थलीय जगह से तिथि रेखा उसके बीचों बीच से निकल जाएगी तो क्या होगा, देश के आधे हिस्से में आज दू, दूसरी तारीख होगी और आधे हिस्से में दूसरी तारीख होगी, मतलब आधे हिस्से के बच्चों के लिए स्कूल खुला होगा और आधे हिस्से के बच्चों के लिए स्कूल बंद होगा। तो इस तरह की विसंगति से बचने के लिए उन्होंने क्या, किसी भी स्थलीय भाग को ना काटे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। तो यहाँ पर उससे संबंधित प्रश्न है कि समान प्रशासन के अंतर्गत स्थित द्वीप समूहों को विभाजित नहीं करती है, थोड़ा विचलित इसीलिए है, तो आपका यही सही हो गया। और भी विकल्पों को हम पढ़ लेते हैं। प्रशांत महासागर को दो बराबर भागों में बांटती है, बेरिंग कटक को विभाजित नहीं करती है, समान प्रशासनिक स्थल खंड को बांटती है। तो ये ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं, समान प्रशासनिक स्थल खंड को ना बांटना पड़े, हमको किसी भी तरह की विसंगति का सामना ना करना पड़े, इसीलिए तो जिन लोगों ने इसका निर्धारण किया है उन्होंने ये ध्यान दिया है कि किसी भी स्थलीय खंड को ये डिवाइड ना करे।
सरल प्रकृति के प्रश्न आते हैं, अगर आप इनको अच्छे से समझे रहेंगे। अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कतिपय स्थल क्षेत्रों के समायोजन हेतु तो कुछ विचलनों का अनुसरण करती है। तो अगर वही प्रश्न है, उसी को दूसरी तरीके से पूछ लिया गया है कि जो भी अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा है वो कतिपय स्थल क्षेत्रों के समायोजन हेतु कुछ विचलनों के अनुसरण करती है तो 180 अंश देशांतर रेखा जो है, यही आपकी अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा है और इसी रेखा यही रेखा स्थल के सापेक्ष इसमें कुछ विचलन आपको देखने को मिलते हैं। ये देखिए बड़ा मज़ेदार सा प्रश्न है। एक जहाज़ अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा को पश्चिम से पूरब की ओर। तो देखिए हमने आपको बताया था कि ये आपकी तिथि रेखा है। अगर कोई भी प्रशांत महासागर क्षेत्र से होकर इस रेखा को पार करके अगर पश्चिम की ओर जा रहा है तो उसे अपना कैलेंडर एक दिन के लिए आगे बढ़ाना होगा और अगर इधर से पार करके इधर आ रहा है तो उसे अपने कैलेंडर में एक दिन कम करने पड़ेंगे। सिंपल सा उदाहरण देखिए कि अगर वो अमेरिका से रशिया की तरफ़ जा रहा है तो उसे अपना कैलेंडर एक दिन के लिए आगे बढ़ाना होगा और रशिया से अगर अमेरिका की तरफ़ आ रहा है तो उसे अपने कैलेंडर में एक दिन कम करने पड़ेंगे। तो एक जहाज़ अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा को पश्चिम से पूरब की ओर मतलब इधर से इधर की ओर पार कर रहा है तो उसकी तारीख में क्या होगा? एक दिन घट जाएगा। तो यहाँ आपका जो ऑप्शन बी है, वो ऑप्शन बी आप यहाँ पे क्या हो जाएगा? वो आपका एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है? तो ये सारी सब, ये सारी चीज़ें हम आपको बहुत अच्छे ढंग से हमने एक जहाज़ का उदाहरण लेके जो लॉस एंजल से सिडनी की ओर जा रहा था, हमने आपको समझाया था और आपको याद होगा। तो एक देशांतर को पार करने में पृथ्वी कितना समय लेती है, एक देशांतर रेखा को पार करने में पृथ्वी कितना समय लेती है। तो हमने बताया था कि पृथ्वी अपने अक्ष पे 24 घंटे में एक चक्कर पूरा लगाती है तो मतलब 360 अंश घूमने में उसको 24 घंटे लगता है। अगर इसको मिनट से गुणा कर दें तो 24 गुणे साठ हो जाएगा। तो एक अंश घूमने में कितना लगेगा? 24 गुणे साठ बटे 360। तो ज़ीरो से ज़ीरो हो गया, छह छंग छत्तीस, छह चौक चौबीस, तो एक अंश बराबर चार मिनट। तो यहाँ सिंपल एक देशांतर को पार करने में पृथ्वी कितना समय लेगी? आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन सी, चार मिनट। इसके बाद एक अगला प्रश्न हम आप जल्दी से ले लेते हैं। प्रधान यामोत्तर किसे कहते हैं? प्राइम मेरिडियन रेखा किसे कहते हैं? तो प्रधान यामोत्तर रेखा किसे कहते हैं? हमने आपको बताया था कि जब पृथ्वी पर ग्रिड सिस्टम को डेवलप किया जा रहा था तो उस ग्रिड सिस्टम के डेवलपमेंट के आधार पर तो पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण के निर्धारण के लिए आपने अक्षांश वृत्तों को माना, उसमें भी जो आपका मानक अक्षांश वृत्त भूमध्य रेखा को माना गया और किसी भी स्थान की भूमध्य रेखा से जो उत्तर और दक्षिण स्थित को स्थान है, कोई भी स्थान जो उत्तर हो या दक्षिण में स्थित जो स्थान है वो भूमध्य रेखा से कितनी कोणी दूरी पर है, उसी के आधार पर वहाँ के अक्षांशों का निर्धारण हुआ था। और इसी तरीके से नॉर्थ पोल और साउथ पोल को जो भी मिलाने वाले काल्पनिक अर्धवृत्त थे, इन्हें हमने इन्हें हमने हमने देशांतर रेखा कहा। लेकिन किसी भी इस जगह की स्थिति के निर्धारण के लिए ज़रूरी है कि हम एक रेफरेंस लाइन लें तो उसी रेफरेंस लाइन के लिए हमने जो लंदन की रॉयल ऑब्जर्वेटरी से गुजरने वाली देशांतर रेखा थी, उसी को हमने प्रधान मध्यान्ह रेखा कहा। तो प्रधान यामोत्तर कहते हैं ज़ीरो डिग्री देशांतर को। तो आपका जो भी क्या कहते हैं, प्रधान यामोत्तर किसे कहेंगे? ज़ीरो डिग्री देशांतर को। सरल प्रकृति के प्रश्न है सीधे सीधे अक्षांश और देशांतर पे पूछा जा रहा है। ग्रीनविच मध्य समय से बेरूत का समय दो घंटा आगे है। ठीक है, सही बात है। ये ग्रीनविच माध्य समय है, मान लीजिए यहाँ से इसका समय दो घंटा आगे है और लीमा का पाँच घंटा पीछे है, पाँच घंटे पीछे है। ये माइनस पाँच घंटे में है और ये प्लस टू आवर्स में है। तो आपसे ये कहा जा रहा है कि लीमा और बेरूत की देशांतर रेखा क्रमशः होगी। तो हमने आपको क्या बताया कि एक अंश बराबर चार मिनट तो दो घंटे का अंतर है। तो एक घंटे में चूँकि साठ मिनट होते हैं तो दो घंटे में कितने होंगे? 120 मिनट, ठीक है। और एक अंश का अंतर आता है चार मिनट में। या ये कह लीजिए कि जब चार मिनट बीतता है तो देशांतर एक मतलब अगर सूर्य यहाँ पे है तो अगर अभी मान लीजिए नब एट्टी नाइन डिग्री पे सूर्य की किरणें लंबवत चमक रही हैं तो चार मिनट बाद ये क्या होगा? 90 डिग्री पे हो जाएगा। तो एक अंश में चूँकि चार मिनट का अंतर आता है तो चार मिनट का अंतर आता है एक डिग्री के लिए तो इसलिए 120 मिनट का आएगा कितना? 30 डिग्री के लिए। बात समझ में आ रही है? अब चूँकि ये इसमें हमने आपको बताया था कि प्रधान प्राइम मेरिडियन से, ठीक है, पूर्व की ओर जाने पर आपका समय बढ़ता है तो चूँकि यहाँ पे दो घंटे ज़्यादा का समय है तो आपका ये क्या हो जाएगा? तीस अंश पूर्वी। अब आपसे बात की जा रही है कि पाँच घंटा पीछे तो एक घंटा बराबर साठ मिनट तो पाँच घंटे बराबर साठ गुणे पाँच बराबर तीन सौ मिनट, और चार मिनट में एक डिग्री का अंतर आ रहा है तो 300 मिनट में क्या डिग्री का अंतर आएगा? चार सते अट्ठाईस और चार पंचे बीस। और चूँकि ये प्राइम मेरिडियन से लेफ़्ट में है या पश्चिम की ओर है तो इसका जो देशांतरी मान हो जाएगा तो पचहत्तर डिग्री पश्चिमी एवं तीस डिग्री पूर्वी। तो ये इसका उत्तर इस तरह के प्रश्न आते हैं जिसमें आपको थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और हमने आपको बहुत अच्छे से ये प्रैक्टिस करवाई है कि एक अंश बराबर चार मिनट का है। अगर आपको इस तरह के प्रश्न पूछे जाएँ तो उस प्रश्नों को हल करने में आप कहीं कोई गलती या चूक ना करें। बस दो चार प्रश्न और हैं। यहाँ पर ये देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण किस वर्ष में किया गया था? तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण आपके अठारह में किया गया था और प्रधान मध्याह्न रेखा का निर्धारण आपका अठारह में किया गया था। ये एक फैक्चुअल प्रश्न है, इसको आप याद कर लीजिए। ये पूछे गए हैं टीजीटी में एक दो बार से ज़्यादा पूछे गए हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण 1824 में और अंतर वो प्रधान मध्याह्न रेखा प्राइम मेरिडियन का निर्धारण अठारह बावन में किया गया था। हाँ, एक प्रश्न ये देख लीजिए, यदि पृथ्वी घूर्णन की दिशा उलट दी जाती है तो अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा पर जब दोपहर होगी, जब दोपहर होगी आईएसटी पर क्या होगा? अब आइए समझ लेते हैं। देखिए ये आपकी जो है क्या कहते हैं ग्रीनविच मीन टाइम रेखा है और ये आपकी 180, क्योंकि आपसे क्या कह रहा है अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा, तो अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा हमारी क्या होती है 180 डिग्री देशांतर रेखा होती है, ये जीरो डिग्री है और आईएसटी साढ़े मतलब साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर रेखा को हम इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहते हैं। देखिए इस तरह के प्रश्नों से बिल्कुल भी घबराना नहीं है, अपने दिमाग में संकल्पनात्मक समझ को एकदम साफ रखना है और उससे आपकी चीजें हल हो जाएँगी। तो ये देखिए, अगर मान लीजिए कि यहाँ पर दोपहर के 12 बज रहे हैं तो यहाँ पर रात के 12 बजेंगे, मतलब चूँकि इससे 12 घंटे पीछे का टाइम है। एक सौ जीरो डिग्री और 180 डिग्री में अगर आप 15-15 से भाग दीजिए तो 12वीं जो रेखा होगी वो आपकी 180 डिग्री देशांतर रेखा होगी। और 15-15 डिग्री के अंतर पर हमने आपको क्या समझाया था कि एक घंटे का डिफरेंस आता है। तो ग्रीनविच मीन टाइम रेखा से अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा के बीच में 12 घंटे का अंतर है और जो भारतीय मानक समय है वो इससे साढ़े पांच घंटा आगे है। तो अगर यहाँ से यहाँ के समय के बीच का अंतर देखिए तो लगभग साढ़े सत्रह घंटे का अंतर है, 12 घंटे का ये और साढ़े सत्रह घंटे का अंतर ये। अब आपसे ये बात कही जा रही है, या ये कह लीजिए कि आप मतलब अगर आपसे ये बात की जा रही है कि अगर मान लीजिए घूर्णन की दिशा बदल दी जाए तो अभी तो ये समय साढ़े सत्रह घंटे आगे है, बात क्लियर है। अगर घूर्णन की दिशा बदल दी जाएगी तो पृथ्वी अभी पश्चिम से पूर्व में कर रही थी तो पूर्व में समय आगे था और प्रधान मध्याह्न रेखा के पश्चिम में समय पीछे की ओर था। लेकिन जब ये पूर्व से पश्चिम की ओर घूमने लगेगा तो हमारा जो जो आगे था समय वो पीछे की ओर हो जाएगा। तो साढ़े सत्रह घंटे यहाँ पर भारतीय मानक समय आगे था, अब स्थिति क्या हो जाएगी, वो साढ़े सत्रह घंटे की पीछे हो जाएगा। अब इसको एक उदाहरण ले लेते हैं। अब आपसे इसने ये कहा कि अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा पर जब दोपहर होगी तो मान लीजिए कि यहाँ पर दोपहर का मतलब 12 पीएम हो रहे हैं, ठीक है। तो इससे साढ़े सत्रह घंटे पीछे का टाइम, तो 12 पीएम से 12 घंटे पीछे का मतलब 12 एएम हो जाएगा और 12 एएम से ये आपका 12 घंटे हुआ और इसमें अगर आप साढ़े पांच घंटे और घटा दीजिए तो अब चूँकि रात बार बारह एएम का मतलब रात के 12 बजे और उससे साढ़े पांच घंटा और पीछे, तो साढ़े पांच घंटे का पीछे मतलब 12 से आप पांच घंटा पीछे आएँगे तो सात और तीस मिनट और घटाएँगे तो शाम के साढ़े छह बजे। तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो आपका यदि पृथ्वी अपनी की घूर्णन दिशा उलट दी जाए इस प्रश्न पर। और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर अगर दोपहर है, यहाँ आईएसटी पे 12 बज रहे हैं तो IST sorry international date line पर 12 बज रहे हैं तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम क्या होगा? तो इसका सही जवाब होगा कि वहाँ पर शाम के साढ़े छह बजेंगे। इसको धैर्य से एकदम एक बार आप समझिएगा जो हमने आपको समझाया है, और इस तरह के प्रश्नों से बिल्कुल भी घबराना नहीं है। प्रश्न को पढ़ना है, उसको ध्यान से समझना है कि वो क्या बात कह रहा है एक एक लाइन में। घूर्णन दिशा अगर बदली जा रही है तो जो भी समय टाइम जोन प्लस में था वो माइनस में हो जाएगा, जो माइनस का टाइम जोन था वो प्लस में हो जाएगा। तो बहुत सिंपली आप कैलकुलेट करेंगे बिना घबराए हुए तो इस तरह के सारे सवाल हल हो जाएँगे। ये पीजीटी में पूछा गया सवाल है। ये आपके प्रश्नों की श्रृंखला थी, ठीक है। इसी के साथ हम आज आपसे विदा लेंगे और उम्मीद है कि आपको आज की क्लास में सारी चीजें समझ में आई होंगी। किसी भी तरह का कोई भी डाउट अगर रह गया है मन में तो जो हमारा डाउट क्लियर सेशन होगा उसमें हम आपसे स्पष्ट तौर पे इन पे और एक बार फिर से बातचीत कर लेंगे। आपके सुझाव सादर आमंत्रित हैं, तो आप संबंध जिस भी तरह की सुधार की अपेक्षा आप हमसे कह रहे हैं, मैं आप सभी से ये उम्मीद करूँगा कि आप मुझे वो कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएँ, जिसमें हर अगली क्लास में मैं खुद को बेहतर ढंग से प्रस्तुत कर सकूँ। आप सभी को अगली आगामी परीक्षा की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ, बहुत ढेर सारा आशीर्वाद। नमस्कार।